Hi guys, welcome back to our channel. तो आज का video slightly different होने वाला है। आज हम BSES के बारे में बात करने वाले हैं, BSES के ऐप के बारे में। तो ये जो मैसेज है ये आप सब लोगों को ही आया होगा आपके रजिस्टर्ड नंबर पर। तो काफ़ी लोग कंफ्यूज्ड हैं और काफ़ी मेरे रिलेटिव्स और काफ़ी मेरे फ्रेंड्स ने काफ़ी लोग कंफ्यूज्ड थे कि इस मैसेज के साथ करना क्या है। साथ में ही काफ़ी फोरम्स में मैं कुछ दिनों से पढ़ रही हूँ, लोग कंफ्यूज्ड हैं कि ये PROVISIONALBILL इतना ज़्यादा क्यों आ रहा है। तो मैंने एक BSES agent, जब हमने अपने मीटर कनेक्शन लगवाए थे तो वहाँ पे एक एजेंट है जिनसे मेरी बात हुई थी, तो मैंने उनसे इस बारे में पूछा तो उन्होंने बताया कि ये जो PROVISIONALBIL है आपके पुराने स्टैटिस्टिक्स के अकॉर्डिंग आए हैं, पुराने बिल, पुराने यूनिट कंजम्पशन के अकॉर्डिंग आए हैं, और अगर आप इनका पेमेंट कर देते हैं और आपकी बाद में जब मीटर रीडिंग होती है और आपका यूनिट कंजम्पशन उससे कम होता है तो वो एक्स्ट्रा यूनिट के जो आपसे पैसे लिए गए हैं वो आगे ऐड हो जाएंगे। बट जो सेकंड चीज़ है जिसके लिए लोग कंफ्यूज्ड हैं, पर ये जो मैसेज आया है मीटर रीडिंग का, इसका करना क्या है, ये कैसे करना है, क्योंकि मीटर की जाके फ़ोटो लेनी है, समझ नहीं आ रहा, उसमें बहुत सारी चीज़ें आ रही हैं स्क्रीन पे, तो उसके बारे में हम आज बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले तो हम लोग BSES का जो ऐप है वो इंस्टॉल करेंगे। आप प्ले स्टोर से जाके उस ऐप को इंस्टॉल कर सकते हैं। अब हम उसे ओपन करते हैं। तो इसमें हमसे ये कुछ चीज़ों के बारे में पूछ रहा है कि ये अलाउ करना है या डिनाई, तो हम ऑब्वियसली अलाउ करेंगे क्योंकि हमें ये ऐप इंस्टॉल करना है और चलाना है। तो इसमें लिखा है कि ई सेवा केंद्र सर्विस अवेलेबल नहीं है, तो अभी वो मैं बाद में आपको बताऊंगी उसके बारे में। इसमें बहुत सारे आपको ऑप्शंस दिख रहे हैं। तो जो नो करंट कंप्लेंट है, तो कोई कंप्लेंट अभी करंट है नहीं मेरी उसमें। My account से आप अपने अकाउंट डिटेल्स देख सकते हैं, स्ट्रीट लाइट कंप्लेंट से स्ट्रीट लाइट की कंप्लेंट कर सकते हैं, और ई सेवा केंद्र से आप बहुत सारी चीज़ें कर सकते हैं। ये वही ई सेवा केंद्र है जिसके बारे में हमने स्टार्टिंग में देखा था, लिखा था कि इसकी सर्विसेज अभी अवेलेबल नहीं है। तो यहाँ पे आप नए कनेक्शन के लिए रजिस्टर कर सकते हैं। अगर आपको नेम चेंज कराना है, आप नए फ्लैट में शिफ्ट हुए हैं, नए घर में शिफ्ट हुए हैं, जो आपने किसी से ख़रीदा है तो आप नेम चेंज करा सकते हैं। आपको लोड चेंज कराना है उसके लिए आप यहाँ रजिस्टर कर सकते हैं अपॉइंटमेंट के लिए। अगर आपको अपना एड्रेस करेक्शन कराना है उसकी रिक्वेस्ट आप डाल सकते हैं। कैटेगरी चेंज करानी है, रेसिडेंशियल से आपको कमर्शियल कराना है या कमर्शियल से रेसिडेंशियल, वो आप करा सकते हैं। न्यू कनेक्शन का स्टेटस भी देख सकते हैं। अब हम यहाँ लॉगिन करेंगे। जैसा आप यहाँ देख सकते हैं कि यूज़र नेम और आप पासवर्ड डालना पड़ेगा, बट जिन्होंने फर्स्ट टाइम इंस्टॉल किया है उनको न्यू यूज़र के लिए रजिस्टर करना पड़ेगा। यहाँ आपको अपना सी ए नंबर और अपना मीटर नंबर देना पड़ेगा, जो आपका कंज्यूमर नंबर और मीटर नंबर है।
तो आ, मैं ऑलरेडी रजिस्टर्ड हूँ तो मैं अपने अकाउंट से लॉगिन कर रही हूँ। यहाँ आपको डिटेल्स दिख रही होंगी। तो जो इसमें डिटेल्स है करंट बिल करंट बिल देख सकते हैं last five bills obviously last five bills देख सकते हैं करंट बिल का पीडीएफ देख सकते हैं कॉन्टैक्ट डिटेल्स अपडेट कर सकते हैं, अपना बिल देख सकते हैं Email पे पेमेंट कर सकते हैं कंप्लेंट की रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं आईजीएमएस बिल डेटा देख सकते हैं और Self Meter Reading जो हमारा मेन मुद्दा है वो है Self Meter Reading वो भी आप यहाँ से ले सकते हैं इस ऐप से बहुत ही ईजिली जो मैं आपको भी आगे बताने वाली हूँ। इस तरीके का इसका इंटरफेस होता है, जैसा आप देख सकते हैं, बहुत ही ईजी और कन्वीनियंट होता है। मीटर रीडिंग की डिटेल्स आपको यहाँ नीचे दिख रही होंगी। Consumer name consumer address contact details division category invoice का डेट तो इसमें लिखा है enter the reading of meter ठीक है? तो मीटर नंबर उसके नीचे लिखा है in case of new meter installation और meter number mismatch update meter number here अगर आपका मीटर जो है वो नया आपने लगवाया है और आपके इस सीए नंबर के साथ वो मैच नहीं करता तो आप अपना उस मीटर की डिटेल्स यहाँ दे सकते हैं। अगर मीटर नंबर का कोई मिसमैच है तो आप अपना नया मीटर नंबर यहाँ पे अपडेट भी कर सकते हैं। अब यहाँ लिखा है नीचे K W H which is kilo watt hour तो जब आप अपना मीटर देखेंगे तो आपको उसकी स्क्रीन पे कभी टाइम दिख, लिखा हुआ आएगा, कभी आपको करंट जो एम्पियर है वह दिखाई देगा। K W H which is kilo watt hour तो आपको main focus kilo watt hour पे करना है। जब आपको के डब्ल्यू एच यूनिट दिखे, आपको उस वक्त अपने मीटर की फ़ोटो लेनी है, जैसा आप आगे देख रहे हैं वैसे। तो ये आपको मीटर की फ़ोटो दिख रही होगी के डब्ल्यू एच तो यहाँ पे triple zero double three double one तो ये जो डबल थ्री डबल वन है, ये पीछे जहाँ पे आपको मीटर रीडिंग लिखनी थी, वहाँ पे हमने लिख दी थी। साथ में ही आपको जो फ़ोटो सेंड करनी है वो आपको इस तरीके से क्लिक करके भेजनी है, जहाँ की, जहाँ पे आपकी मीटर की सारी डिटेल्स क्लियरली दिखें। तो आज का video हम यहीं ख़त्म करते हैं। I hope आप सबकी जो भी इश्यूज़ थे, प्रॉब्लम थी इसके रिगार्डिंग वो सॉल्व हो गए होंगे और आपको लग रहा होगा कि ये तो बहुत ही आसान था, इसमें तो कुछ भी मुश्किल नहीं था। तो हाँ, चीज़ें बहुत आसान होती हैं, हमें बस उनके बारे में पता नहीं होता है। अगर आप आज भी BSES का डेटा देखेंगे या ऐप स्टोर में जाके देखेंगे तो इतनी पॉपुलेशन में कितने कम लोगों ने उस ऐप को इंस्टॉल किया है और बल्कि कितनी जनता उसको इस्तेमाल करती है। तो आप भी प्लीज़ उस ऐप को इंस्टॉल करिए ताकि आपको सारी डिटेल्स मिल जाए। ये सिर्फ लॉकडाउन की बात नहीं है, लॉकडाउन के बाद भी आपको बहुत ही हेल्पफुल रहेगा और एक्चुअली में एक्शन लिया जाता है, इस वजह से मैं कह रही हूँ। साथ में ही अगर हम लोग हम लोगों के पास दो कमर्शियल शॉप्स हैं तो हम लोगों को अपना मीटर चेंज कराना था, मीटर लोड चेंज कराना था, सारी चीज़ें मैंने इस ऐप के थ्रू ही करी हैं। और जब मैं वहाँ ऑफिस में पहुँची BSES के, तो लोगों को पता ही नहीं था कि कैसे चीज़ें करनी है वहाँ पे। I mean some were of my age, but कुछ लोग बड़े भी थे ऑब्वियसली, उनको नहीं जानकारी थी। बट ये बहुत ही आसान है। अगर आप नॉर्मल Facebook, Instagram ये सारी चीज़ें चला सकते हैं तो I feel आप ये ऐप भी यूज़ कर सकते हैं। इसमें कोई आपको एक्स्ट्रा प्रैक्टिस की ज़रूरत नहीं है, कोई आपको रेगुलरली ये ऐप चेक नहीं करना है, ये आप वंस इन अ मंथ देखोगे ऑब्वियसली। और अगर कोई प्रॉब्लम होती है, कंप्लेंट होती है, वो देखोगे। आपकी अगर कोई और कंप्लेंट है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताना। और इस video को प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना। अगर आपको कोई भी और इशू है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताना। साथ में हमारा Email आईडी मेंशनड है, वहाँ पे भी आप भेज सकते हैं। और अगर आपको ये ऐप इंस्टॉल करना है तो इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहाँ से आप ईजिली इसे इंस्टॉल कर सकते हैं। So bye.